नमस्ते फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज 22 September है और कोलकाता साइड में लगातार अभी बारिश हो रही है। तो बारिश का फ़ायदा उठाते हुए कटिंग से ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। तो जब नर्सरी से हम पौधे लाते हैं और कंटिन्यू बारिश के वजह से भी हमारे पौधे कभी कभार जड़ें सड़ जाती है या फंगस का अटैक होने के वजह से हमारे पौधे ख़राब हो जाते हैं देखते देखते तो बहुत ही दुख होता है जो पौधे हम लगाते हैं और वो ख़राब हो जाते हैं। तो कटिंग से इस टाइम कई सारे पौधे बना सकते हैं। अगर एक दो पौधे गार्डन में ख़राब भी हो जाए तो दूसरे पौधे हमारे तैयार रहेंगे। तो इस समय लगातार बारिश हो रही है तो बारिश का फ़ायदा उठाते हुए कटिंग से कई सारे पौधे बना सकते हैं। तो कटिंग कई तरह से लगा सकते हैं। अगर तेज़ धूप और गर्मी पड़ती है तो हमारी कटिंग सक्सेस नहीं होती है, कभी कभार लग भी जाती है या फेल भी हो जाती है। पर कंटिन्यू बारिश होती है तो बिना रूटिंग हार्मोन के भी जो हार्डी पौधा होते हैं, परमानेंट पौधा होते हैं, तो उसकी कटिंग बहुत आसानी से लग जाते हैं। तो कटिंग लगाने के लिए कई तरह से लगा सकते हैं, या बालू की रेत में भी लगा सकते हैं, या एक भाग बालू की रेत या एक भाग मिट्टी मिला के भी लगा सकते हैं, कोकोपीट में भी लगा सकते हैं। पर क्योंकि अभी कंटिन्यू बारिश हो रही है तो बारिश के मौसम में कटिंग लगाने के लिए कोई पौधा जो हार्डी परमानेंट पौधा है उसकी कटिंग ले ले, पेंसिल के जैसे कटिंग लेंगे, चार से पाँच इंच का कटिंग लेंगे और कोई गमले में लगा देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं गुलदाउदी के मैंने कई पौधे लगाए हैं, तो उसी में गुड़हल के hibiscus के कटिंग लगाए थे जो कि कटिंग चल गई है। तो इस तरह छोटे छोटे कटिंग लेके भी कोई गमले में उसको गाड़ देंगे, ऐसे ही ऊपर के दो तीन पत्ते छोड़ के नीचे के सारे पत्ते हटा के और कोई गमले में उसको ऐसे ही गाड़ देंगे तो हमारे कटिंग अभी सक्सेस हो जाती है। फिर उसको अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, या चाहे तो आप अलग से भी कटिंग लगा सकते हैं, एक भाग बालू की रेत और मिट्टी मिला के भी कटिंग लगा सकते हैं। तो इसे खाली कोई ज़मीन है तो इसमें भी अगर जो परमानेंट हार्डी पौधे हैं तो उसके भी कोई कटिंग लेके नीचे मिट्टी में गाड़ देंगे तो वो भी कटिंग हमारे चल जाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस वाले गमले में मैंने कई सारे कटिंग लगाए थे, पर बीच में बहुत ज़्यादा धूप की वजह से सारे कटिंग सूख गई थी। पर अभी लगातार बारिश में देख रहे हैं दो तीन कटिंग इसमें भी चल गई है, जिसमें कि बोगनविला में देख रहे हैं नए नए पत्ते भी आ रहे हैं और गुलाब की भी कटिंग चल गई है और इसमें बहुत सारे कटिंग लगा जो हटा दिए है। यहाँ पर रात रानी के कटिंग भी देख रहे हैं, बहुत अच्छे से चल गई है। तो इस टाइम अपने गार्डन में कटिंग से कई सारे पौधे बना सकते हैं। तो बिना मेहनत के भी कटिंग लग जाती है अगर लगातार बारिश होती है तो, जिसमें कि hibiscus, चांदनी, मिनी चांदनी और मोगरा के जो कटिंग होते हैं वो कटिंग पेंसिल के आकार के लेके कहीं भी मिट्टी में उसको ऐसे ही गाड़ देते हैं तो वो कटिंग हमारे चल जाते हैं, फिर उसको अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये वाला गमला में देख रहे हैं बालसम के पौधे लगे हुए हैं, तो उसमें भी देख रहे हैं मैंने अलमंडा के कटिंग ऐसे ही पतले पतले कटिंग देख रहे हैं गाड़ दिए थे तो वो भी कटिंग चल गए हैं। तो इसमें बालसम में जब flowers होंगे तो फर्टिलाइज़र देंगे तो साथ साथ अलमंडा के जो कटिंग है वो भी अच्छे से ग्रोथ हो जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कनेर का पौधा है, तो इसमें भी मोगरा के मैंने कटिंग जो लगाए थे वो भी चल गई है। तो मोगरा के कटिंग लगाने के लिए कोई ज़्यादा आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कोई भी गमले में इसको लगा देते हैं, पतले से पतले कटिंग इसके लग जाते हैं। लगातार बारिश होती है तो इसको पतले से पतले कटिंग लेके कहीं भी गाड़ देते हैं तो ये कटिंग चल जाती है। दो जो हमारे परमानेंट हार्डी पौधा होता है तो उसको रिपॉट करने में जल्दी नहीं करे, कटिंग बहुत अच्छे से चल जाए, उसमें रूट बनने दे तभी रिपॉट करना चाहिए। यहाँ पर भी देख रहे हैं स्थल कमल के पौधा लगे हुए हैं, तो इसमें भी कई सारे कटिंग लगाए थे जो चल गई है। यहाँ पर मोगरा का भी देख रहे हैं कटिंग चल गई है। तो इसमें अच्छे से जब रूट बन जाएंगे, कम से कम वन मंथ के बाद इसको रिपोर्ट करेंगे तो हमारे पौधे कभी ख़राब नहीं होंगे। तो ये फ्रेंड्स ब्लीडिंग हार्ट का पौधा है जो बहुत ही सुंदर से flowers दिए हैं। तो ये पिछले साल मैंने कटिंग से लगाए थे, तो देख रहे हैं इस साल इसमें कितने सुंदर flowers आए हैं। तो इस साल कटिंग से पौधे तैयार करते हैं तो अगले साल आपके गार्डन में काफ़ी सारे पौधे बन जाएंगे। तो यहाँ पर देख रहे हैं गुलदाउदी जिसको चंद्रमल्लिका कहते हैं, उसके भी बहुत सारे कटिंग मैंने लगा के रखे हैं। और यहाँ पर देख रहे हैं जो परमानेंट पौधे हैं, हार्डी हार्डी पौधे हैं, जिसको कि चांदनी, hibiscus और बोगनविला के भी कई सारे कटिंग लगाए हैं जो कि प्लास्टिक के पैकेट में लगे हुए हैं। तो इस तरह से ढेर सारे कटिंग अभी लगाएंगे तो बहुत अच्छे से चल जाएंगे। एलमंडा के भी मैंने कई सारे कटिंग लगा के रखे हैं। तो कोलियस को भी कटिंग से बहुत आसानी से लगने वाला पौधा है। तो कोलियस उसे बारह महीने लगते हैं। तो इसको सिर्फ बालू की रेत में लगाए हैं, तो इसमें कोई रूटिंग हार्मोन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वैसे ही ऊपर से कटिंग लेके नीचे के पत्ते हटा के बालू की रेत में ऐसे ही लगा देंगे तो इसकी कटिंग चल जाती है। तो जो परमानेंट हार्डी पौधा होता है तो उसके कटिंग लेके कोई भी गमला में जो पौधा लगा है उसमें भी गाड़ सकते हैं, इस तरह अलग से भी लगा सकते हैं। प्लास्टिक के ग्लास है तो उसमें भी लगा सकते हैं। इसमें एक भाग बालू की रेत और मिट्टी मिला के, तो रूटिंग हार्मोन के लिए हल्दी पाउडर या एलोवेरा जेल लेके इस तरह भी लगा सकते हैं। तो इस तरह जब छोटे छोटे ग्लास में कटिंग लगाते हैं तो इसको काफ़ी ज़्यादा अगर बारिश हो रही है, बहुत तेज़ बारिश, तो उसमें नहीं छोड़े, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी की वजह से भी इसके जड़ें नहीं बन पाती है और कटिंग गल जाती है। तो इस तरह थोड़ा शेड एरिया में रखें तो अभी इस टाइम कटिंग से काफ़ी सारे पौधे बना सकते हैं। तो लगातार बारिश होती है तो कटिंग लेके ऐसे ही कोई गमले में जो पौधा लगा है गाड़ देंगे तो भी हमारी कटिंग अभी चल जाती है। तो कटिंग से ढेर सारे पौधे अपने गार्डन में ज़रूर बनाएं। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर काम का हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। Bye bye friends, happy gardening.